स्टूडेंट्स, मैं सुषमा चौधरी और मेरे साथ पढ़ रहे हैं आप कक्षा नाइन्थ की Science, जिसके अंदर बच्चों हम चैप्टर नंबर फोर परमाणु की संरचना की स्टडी कर रहे थे और जिसके अंदर बच्चों हमने सबसे पहले पढ़ा था कि परमाणु क्या होता है। उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि परमाणु एक अविभाजित कण होता है जिसको हम और विभाजित नहीं कर सकते। उसके बाद में बच्चों हमने देखा था कि परमाणु के तीन फंडामेंटल पार्टिकल होते हैं, जिसके अंदर हमने इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की स्टडी करी थी, उनके गुण भी देखे थे। उसके बाद में बच्चों परमाणु की संरचना के अंदर हमने तीन मॉडल पढ़े, जिसके अंदर हमने थॉम्सन का मॉडल है, रदरफोर्ड का मॉडल है और बोर का मॉडल पढ़ा था। उसके बाद में बच्चों हमने देखा था कि सबसे ज़्यादा सही मॉडल पाया गया था बोर के द्वारा इन मॉडल के अंदर, जिन्होंने कहा था कि जो परमाणु की संरचना है उसके अंदर नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं और जिन कक्षों के अंदर चक्कर लगाते हैं उनकी ऊर्जा निश्चित होती है। उसके बाद में बच्चों हमने पढ़े थे समस्थानिक और समभारिक। समस्थानिकों के लिए मैंने आपको बताया था कि समस्थानिकों का आवर्त सारणी में स्थान समान होता है क्योंकि ये एक ही तत्व के परमाणु होते हैं। उसके बाद में बच्चों हमने समस्थानिकों के उपयोग भी पढ़े थे। उसके अंदर हमने देखा था कि कोबाल्ट सिक्सटी है जिसका उपयोग किया जाता है कैंसर के इलाज में। उसके बाद में बच्चों हमने देखा था कि आयोडीन वन थर्टी वन का उपयोग किया जाता है गोइटर रोग के ट्रीटमेंट के लिए। इसी के साथ बच्चों जैसे कार्बन के समस्थानिक हैं जिसके अंदर सिक्स सी फोर्टीन है, उसका उपयोग किया जाता है बच्चों कार्बन डेटिंग विधि के अंदर, जिसके अंदर फोसिल्स जो होते हैं उनकी एज को डिटरमाइन करने के लिए उनका यूज किया जाता है, हमने ये पढ़ा था। उसके बाद में बच्चों हमने पढ़ा था आइसोबार यानी समभार, कि समभारिक जो होते हैं उनका आवर्त सारणी में स्थान अलग अलग होता है, क्योंकि बच्चों समभारिक अलग अलग तत्व के परमाणु होते हैं, इसलिए इनके अंदर भौतिक और रासायनिक गुणधर्म है वो अलग अलग होते हैं। इस तरीके से बच्चों हमने इस चैप्टर को पढ़ा और आज हम इस चैप्टर के पार्ट फोर के अंदर अभ्यास प्रश्न है उनको सोल्व करके देखेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारा पार्ट नंबर फोर। सबसे पहले बच्चों इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के गुणों की तुलना कीजिए। तो इस प्रश्न के अंदर हमसे पूछा गया है कि जो परमाणु की संरचना के अंदर तीन फंडामेंटल पार्टिकल होते हैं उनके क्या गुण होते हैं और इस तरीके से इनकी तुलना क्या होगी। तो बच्चों हमने परमाणु की संरचना के अंदर बताया था कि जैसे ये नाभिक है जो धनात्मक होता है और इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं। अब बच्चों एक तो पार्टिकल हो गया इलेक्ट्रॉन जो ऋणावेशित होता है और इसी के साथ बच्चों जो नाभिक है उसके अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो प्रोटॉन है तो वो तो होता है धनावेशित कण और जो न्यूट्रॉन होता है बच्चों उसके ऊपर कोई भी आवेश नहीं होता है। अब बच्चों हमने देखा था कि जो इलेक्ट्रॉन है उसकी खोज हुई थी कैथोड किरणों से और जो कैथोड किरणें होती हैं बच्चों वो ऋणावेशित होते हैं, यानी उनके ऊपर ऋणावेशित कण पाए जाते हैं। और इन्हीं ऋणावेशित कणों की खोज करी थी बच्चों किसने, जे जे थॉम्सन ने 1859 के अंदर, यानी इलेक्ट्रॉन की खोज करी थी। लेकिन बच्चों इलेक्ट्रॉन नाम है वो दिया गया था स्टोनी नामक वैज्ञानिक के द्वारा।
उसके बाद में बच्चों हमने पढ़ा था कि जो प्रोटॉन होते हैं उनकी खोज करी गई थी एनोड किरणें या फिर कैनाल किरणों के द्वारा, और इन कैनाल किरणों पर उपस्थित जो धनात्मक कण होते हैं उन्हें ही क्या कहा गया था, प्रोटॉन कहा गया था, यानी जिनकी खोज करी थी गोल्डस्टीन ने 1886 के अंदर। उसके बाद में बच्चों न्यूट्रॉन है उसकी खोज करी थी जेम्स चैडविक के द्वारा, जो एक अंग्रेज वैज्ञानिक था, और उन्होंने कहा था कि इनके ऊपर कोई भी आवेश नहीं होता है। उसके बाद में बच्चों हमने इलेक्ट्रॉन पर आवेश की मात्रा देखी थी, जिसका मान हमने बताया था minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. और इसी तरीके से बच्चों जो प्रोटॉन होता है उसके ऊपर जो आवेश की मात्रा होती है वो होती है plus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. और न्यूट्रॉन के लिए हमने कहा ये होता है आवेश रहित। उसके बाद में बच्चों हमने इनके द्रव्यमान की मात्रा देखी थी, जिसके अंदर हमने बताया था कि जो इलेक्ट्रॉन होता है उसका जो द्रव्यमान है वो होता है nine point one into ten to the power minus thirty one kilogram. इसी तरीके से बच्चों जो प्रोटॉन होता है उसका जो द्रव्यमान होता है वो होता है one point six seven two into ten to the power minus twenty seven kilogram. उसके बाद में बच्चों जो न्यूट्रॉन होता है उसका जो द्रव्यमान होता है वो प्रोटॉन से हल्का सा अधिक होता है, और जिसका मान हमने पढ़ा था one point six seven five into ten to the power minus twenty seven kilogram. उसके बाद में बच्चों हमने कहा कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते हैं और नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन स्थित होते हैं। इसी के साथ बच्चों हमने कहा कि जो इलेक्ट्रॉन है उनकी खोज हुई थी कैथोड किरणों से और जो प्रोटॉन है उसकी खोज हुई थी एनोड किरणों से, लेकिन बच्चों जो न्यूट्रॉन है उसकी खोज हुई थी बेरिलियम जो कण है उनके ऊपर अल्फा कण गिराए थे, यानी बेरिलियम है उसके ऊपर उन्होंने अल्फा कण गिराए, तो उसके बाद में उन्होंने देखा कि जो तीसरा कण है वो होता है न्यूट्रॉन जो उदासीन होता है। तो हम इन्हें आंसर के रूप में किस तरीके से लिखेंगे ये देखते हैं। सबसे पहले बच्चों देखो इलेक्ट्रॉन को ई माइनस से डिनोट करते हैं, प्रोटॉन है उसको वन पी वन या फिर वन एच वन से भी डिनोट कर सकते हैं, और न्यूट्रॉन को बच्चों एन से डिनोट किया जाता है। इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित कण है, प्रोटॉन धनावेशित होता है और न्यूट्रॉन उदासीन होता है, यानी इसके ऊपर न तो धनात्मक आवेश होता है और न ही ऋणात्मक आवेश होता है। नेक्स्ट है बच्चों इलेक्ट्रॉन का आवेश है वो होता है minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, और प्रोटॉन का जो आवेश है बच्चों वो होता है plus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अब बच्चों हमें ये देखना है कि इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित है इसलिए हमने यहाँ नेगेटिव साइन लगा रखा है, और प्रोटॉन धनात्मक है इसलिए इसके आगे धनावेश लगा रखा है। न्यूट्रॉन है जो आवेश रहित है यानी इसके ऊपर कोई भी आवेश नहीं होता है। नेक्स्ट देखो बच्चों इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की थी 1859 के अंदर, और प्रोटॉन की खोज है बच्चों वो करी थी गोल्डस्टीन ने 1886 के अंदर, और न्यूट्रॉन की खोज बच्चों जेम्स चैडविक नाम का एक वैज्ञानिक था जिसने 1932 के अंदर इसकी खोज करी थी। नेक्स्ट देखो बच्चों इलेक्ट्रॉन की खोज कैथोड किरणों से हुई थी और ये जो कैथोड किरणें थी बच्चों, इन्हीं के ऊपर क्या पाए जा रहे थे, ऋणावेशित कण पाए जा रहे थे, यानी ये कैसी थी, ऋणावेशित थी। और प्रोटॉन की खोज एनोड किरणें या फिर हम कहें केनाल किरणों से हुई थी। न्यूट्रॉन की खोज बच्चों बेरिलियम पर अल्फा कणों की बमबारी से हुई थी। तो बच्चों उन्होंने बताया था कि जैसे बेरिलियम जो होता है जिसका परमाणु क्रमांक फोर होता है और द्रव्यमान संख्या होती है वो होती है नाइन, उसके ऊपर उन्होंने अल्फा कण गिराए थे जो होते हैं टू एच ई फोर के रूप में। अब बच्चों उन्होंने देखा था कि कार्बन यानी सिक्स सी ट्वेल्व बनता है और साथ में एक छोटा कण निकलता है और जिसको उन्होंने क्या कहा था, ये है न्यूट्रॉन। तो इस तरीके से उन्होंने क्या कर दी थी, न्यूट्रॉन की खोज कर दी थी बेरिलियम पर अल्फा कणों की बमबारी करके। नेक्स्ट देखो बच्चों, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है वो होता है nine point one into ten to the power minus thirty one kilogram और प्रोटॉन का जो द्रव्यमान है बच्चों वो होता है one point six seven two into ten to the power minus twenty seven kilogram और न्यूट्रॉन का जो द्रव्यमान होता है बच्चों वो प्रोटॉन से हल्का सा ज़्यादा होता है, यानी one point six seven five into ten to the power minus twenty seven kilogram होता है। नेक्स्ट है बच्चों, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर पाए जाते हैं, यानी चारों ओर चक्कर लगाते रहते हैं। प्रोटॉन नाभिक में स्थित होते हैं और न्यूट्रॉन भी नाभिक में ही स्थित होते हैं। तो इस तरीके से ये क्या आ गई इनकी तुलना। नेक्स्ट देखो बच्चों, question number second, J J Thomson के परमाणु मॉडल की क्या सीमाएं हैं? तो बच्चों हमने देखा था कि परमाणु को सबसे पहले मॉडल के रूप में किसने प्रस्तुत करा था, जे जे थॉम्सन के द्वारा ही प्रस्तुत किया गया था। तो आपसे ये प्रश्न भी पूछ सकते हैं कि परमाणु को सर्वप्रथम मॉडल के रूप में किसने प्रस्तुत करा था, जे जे थॉम्सन ने करा था, ये आपको ध्यान रखना है। अब बच्चों जे जे थॉम्सन ने बताया था कि परमाणु क्या होता है, एक धनावेश का गोला होता है इस तरीके से, और इसके अंदर क्या होते हैं बच्चों, इलेक्ट्रॉन धसे रहते हैं। तो इस तरीके से उन्होंने कहा कि परमाणु है वो धनात्मक गोला होता है, लेकिन बच्चों एक्चुअल में क्या होता है कि परमाणु का जो अधिकांश भाग होता है वो खोखला होता है और उसका जो द्रव्यमान है वो उसके केंद्र में ही निहित होता है, जिसको नाभिक कहा गया था बाद में। लेकिन बच्चों इन्होंने ये चीज़ एक्सप्लेन नहीं करी थी। उसके बाद में बच्चों इन्होंने कहा कि इलेक्ट्रॉन है वो धनात्मक जो भाग है उसी के अंदर धसे हुए रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इलेक्ट्रॉन होता है वो नाभिक के चारों ओर निश्चित कक्षों में चक्कर लगाता है। तो इस चीज़ को भी ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे। जो बाद के जितने भी वैज्ञानिक आए, जैसे रदरफोर्ड है, उसके बाद में बोर आए थे, तो उन्होंने जो परिणाम निकाले थे उनको ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे, इसलिए ये इनकी क्या रह गई थी, कमियाँ रह गई थी। तो हम आंसर के रूप में किस तरीके से लिखेंगे, थॉम्सन के अनुसार परमाणु धनावेश का बना ठोस गोला है, जबकि परमाणु का अधिकांश भाग खोखला होता है यानी रिक्त होता है। थॉम्सन के अनुसार इलेक्ट्रॉन पूरे गोले में जगह जगह धसे होते हैं, जबकि परमाणु में इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर निश्चित कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। नेक्स्ट देखो बच्चों, थॉम्सन का प्रतिरूप रदरफोर्ड के स्वर्ण पत्र प्रयोग के निष्कर्षों से सर्वथा भिन्न है। दूसरे वैज्ञानिकों द्वारा किए गए प्रयोगों के परिणामों को जे जे थॉम्सन के मॉडल के द्वारा समझाया नहीं जा सका, इसलिए क्या हो गई, ये इनकी कमियां हो गई। नेक्स्ट देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर थर्ड, रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की क्या सीमाएं हैं? यानी रदरफोर्ड ने जो मॉडल दिया था बच्चों, इस मॉडल के अंदर इन्होंने बताया था बच्चों कि जो स्वर्ण पन्नी है यानी जो सोने के परमाणु हैं उनके ऊपर जब अल्फा कण गिराए जाते हैं तो बच्चों जो अल्फा कण होते हैं वो भी धनात्मक होते हैं और जो परमाणु है जिसका नाभिक है वो भी धनात्मक होता है। तो ज़्यादातर अल्फा कण होते हैं वो सीधे निकल जाते हैं, इसका मतलब है कि परमाणु का अधिकांश भाग होता है वो खोखला होता है और जो उसके पास से गुजरते हैं नाभिक के वो अपने पथ से विचलित हो जाते हैं क्योंकि समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। लेकिन जो बच्चों नाभिक से सीधे टकराता है अल्फा कण वो वापस 180 डिग्री पे घूमकर वापस अपनी जगह पर आ जाता है। लेकिन बच्चों उन्होंने कहा था कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नाभिक के चारों ओर वर्तुलाकार मार्ग के अंदर चक्कर लगाते हैं और चक्कर लगाते लगाते इस हिसाब से उनको किस में गिर जाना चाहिए, यानी नाभिक में गिर जाना चाहिए क्योंकि उनकी ऊर्जा में कमी आ जाती है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं होता है। उसके बाद में बच्चों उन्होंने कहा कि जो परमाणु का जो स्पेक्ट्रम है वो बैंड के रूप में प्राप्त होना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में जो परमाणु का स्पेक्ट्रम होता है वो लीनियर होता है, इस चीज़ को भी ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे। तो हम इसका आंसर किस तरीके से लिखेंगे, रदरफोर्ड के अनुसार ऋण आवेशित इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, परंतु यदि चक्कर लगाता है इलेक्ट्रॉन तो ऊर्जा का लगातार उत्सर्जन होगा, यानी ऊर्जा में कमी आएगी एवं यह वर्तुल पथ में गति करता हुआ अंत में नाभिक में गिर जाएगा, परंतु ऐसा नहीं होता है। नेक्स्ट देखो बच्चों, रदरफोर्ड के अनुसार प्राप्त ऊर्जा का स्पेक्ट्रम सतत होना चाहिए, परंतु रेखीय स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है। तो इस तरीके से रदरफोर्ड दोनों कमियों को नहीं समझा सका और ये क्या होगी बच्चों, इसके मॉडल की कमियां हो गई। नेक्स्ट देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर, बोर के परमाणु मॉडल की व्याख्या कीजिए। यानी रदरफोर्ड के मॉडल में जो कमियां रह गई थी उनको सुधारने के लिए नील्स बोर नाम का जो वैज्ञानिक था उसने मॉडल दिया था और उसने बताया था कि जो परमाणु की संरचना है उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नाभिक के चारों ओर निश्चित ऊर्जा के निश्चित कक्षों के अंदर चक्कर लगाते हैं, जिन्हें ऊर्जा स्तर, कोश, कक्षा या फिर आवर्त कहा जाता है। अब बच्चों उन्होंने कहा था किसी भी कोश में अधिकतम इलेक्ट्रॉन निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है टू एन स्क्वायर। उसके बाद में उन्होंने कहा कि इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षों में चक्कर लगाते हैं जहां उनका कोणीय संवेग M V R is equal to N H upon two pi का पूर्ण गुणज हो। और इलेक्ट्रॉन अगर स्वयं की कक्षा के अंदर ही चक्कर लगा रहा है तो इसके अंदर ना तो उनकी ऊर्जा का उत्सर्जन होता है और ना ही उनकी ऊर्जा का अवशोषण किया जाता है। लेकिन बच्चों जब वो निम्न ऊर्जा कक्ष से उच्च ऊर्जा कक्ष के अंदर जाते हैं तब तो ऊर्जा का अवशोषण करते हैं इलेक्ट्रॉन, लेकिन अगर उच्च ऊर्जा कक्ष से निम्न ऊर्जा कक्ष के अंदर आते हैं तो वो क्या कर देते हैं, ऊर्जा का उत्सर्जन कर देते हैं। और इस चीज़ को बच्चों हम समझते हैं एक डायग्राम से। जैसे हमने कहा ये हो गया परमाणु का नाभिक जो कैसा होता है, धनात्मक होता है। अब इसके अंदर जैसे ये हो गया इसका के कोश, इसी तरीके से बच्चों ये हो गया एल कोश, उसके बाद में ये हो गया एम कोश और उसके बाद में ये हो गया बच्चों एन कोश। यानी अलग अलग कोश के अंदर इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है, उसको निकालने के लिए अलग अलग जो उनके मान आएंगे उनके बेसिस पे ही वो उतने ही इलेक्ट्रॉन इन कक्षों के अंदर चक्कर लगाते हैं, यानी निश्चित ऊर्जा के निश्चित कक्षों के अंदर ही इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। तो इस तरीके से बच्चों जैसे ये हो गया के कोश, उसके बाद में ये एल हो गया, ये एम हो गया और ये एन हो गया। अब अलग अलग कोश के अंदर इलेक्ट्रॉन होंगे वो कितने होंगे, इसको देखने के लिए उन्होंने दिया था टू एन स्क्वायर। अब बच्चों के के लिए एन का मान होता है वन, तो इस तरीके से बच्चों के के लिए एन का मान होता है वन, एल के लिए होता है टू, एम के लिए होता है थ्री और एन के लिए एन का मान होता है फोर। तो इस तरीके से अधिकतम इलेक्ट्रॉन है वो भी इनके अंदर ज्ञात कर लिए गए थे। अब हम इसको किस तरीके से लिखेंगे ये देखते हैं। बोर के परमाणु मॉडल की अवधारणाएं। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर निश्चित ऊर्जा के निश्चित कक्षों में चक्कर लगाते हैं। इस चीज़ को आप ध्यान रखोगे कि बोर ने जो मॉडल दिया था उसके अंदर उन्होंने बताया था कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर निश्चित ऊर्जा के निश्चित कक्षों में चक्कर लगाते हैं, जिन्हें ऊर्जा स्तर या आवर्त या कक्षा या कोश कहा जाता है। जब इलेक्ट्रॉन अपनी निश्चित कक्षा में चक्कर लगाता है तो ऊर्जा का न तो उत्सर्जन करता है और न ही अवशोषण करता है। नेक्स्ट देखो बच्चों, बोर के अनुसार इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षों में चक्कर लगाते हैं जिनका कोणीय संवेग M V R is equal to N H upon two pi हो, या हम कहें कि ये M V R is equal to N H upon two pi का पूर्ण गुणज हो। नेक्स्ट है बच्चों, इलेक्ट्रॉन जब निम्न ऊर्जा कक्ष से उच्च ऊर्जा कक्ष में जाते हैं तो ऊर्जा का अवशोषण तथा उच्च ऊर्जा से निम्न ऊर्जा कक्ष में जाने पर ऊर्जा का उत्सर्जन करते हैं। नेक्स्ट देखो बच्चों, जैसे ये जो डायग्राम है इसके अंदर देखो बच्चों, ये है नाभिक जो कैसा होता है, धनात्मक होता है, यानी इसके अंदर प्रोटॉन प्रेजेंट होते हैं और न्यूट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। अब बच्चों प्रोटॉन तो कैसा होता है, यानी धनावेशित होता है, और न्यूट्रॉन है वो होता है आवेश रहित। अब उसके बाद में बच्चों जैसे के कोश है तो के कोश के अंदर, एल कोश के अंदर, एम कोश के अंदर और एन कोश में अलग-अलग इलेक्ट्रॉन भरे रहते हैं, यानी हम कह सकते हैं कि इनके अंदर मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन है वो टू एन स्क्वायर, ये जो फॉर्मूला है इसके द्वारा ज्ञात किए जाते हैं। जैसे हम मान लो हम निकालें के कोश के लिए, तो बच्चों के कोश में जो अधिकतम इलेक्ट्रॉन है उस हिसाब से जैसे के में एन की जो वैल्यू होती है वो होती है वन, तो हम लिखेंगे टू इंटू वन का स्क्वायर। तो इस तरीके से के कोश में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन है वो दो भरे जा सकते हैं, यानी जब के कोश में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है यानी अपनी ही कक्ष में चक्कर लगाता है तो उनकी ऊर्जा का ह्रास नहीं होता है, यानी ना तो उनको ऊर्जा अवशोषित करने की जरूरत पड़ती है ना ही ऊर्जा का वो उत्सर्जन करता है। नेक्स्ट देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर फाइव, इस अध्याय में दिए गए सभी परमाणु मॉडलों की तुलना कीजिए। यानी बच्चों हमने इस चैप्टर के अंदर तीन परमाणु के मॉडल पढ़े हैं, जिसके अंदर हमने सबसे पहले पढ़ा थॉम्सन का परमाणु मॉडल, उसके बाद में बच्चों हमने पढ़ा रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल और उसके बाद में हमने पढ़ा था बोर का परमाणु मॉडल। उनके अंदर हमें क्या करनी है, तुलना बतानी है।
तो बच्चों हम ये देखते हैं कि जो थॉमसन था, यानी जिसे हम टॉमसन भी बोलते हैं, तो उन्होंने बताया था कि परमाणु क्या होता है, एक धनात्मक गोला होता है और जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन धसे हुए रहते हैं। तो इस तरीके से उन्होंने कहा कि परमाणु होता है वो एक धनात्मक गोला होता है और इसके अंदर इलेक्ट्रॉन धसे हुए रहते हैं। इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि जितना धनात्मक आवेश होता है उतना ही ऋणात्मक आवेश होता है और इसीलिए परमाणु वैद्युतीय रूप से क्या होता है, उदासीन होता है। लेकिन बच्चों इसके अनुसार यानी बाद में जैसे रदरफोर्ड है, बोर है, इनके द्वारा जो परिणाम निकाले गए थे प्रयोगों के द्वारा, उन चीज़ों को कौन नहीं एक्सप्लेन कर पाया था, टॉमसन एक्सप्लेन नहीं कर पाया था। यानी वो ये नहीं बता पाए थे कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नाभिक के चारों ओर ही कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं, जो होती हैं निश्चित कक्षा, यानी जिनकी ऊर्जा निश्चित होती है। इस चीज़ को ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे। तो इस तरीके से ये इनकी क्या हो जाएंगी, कमियां हो जाएंगी। उसके बाद में बच्चों रदरफोर्ड था, उसने क्या करा था, यानी सोने की पतली पन्नी वाला प्रयोग करा था। उसने सोने के परमाणु लिए, क्यों? क्योंकि बच्चों सोना जो होता है उसकी जो आघात वर्धनीयता होती है वो सबसे अधिक होती है, यानी उसकी हम कागज़ से भी पतली लेयर बना सकते हैं। उसके बाद में उन्होंने अल्फा कण गिराए थे। जब अल्फा कण गिराए तो उन्होंने देखा कि ज़्यादातर जो अल्फा कण होते हैं वो सीधे निकल जाते हैं। इसका मतलब है ये है कि परमाणु का जो अधिकांश भाग होता है वो खोखला होता है और उसका जो द्रव्यमान होता है वो उनके केंद्र के अंदर ही निहित होता है, जिसके लिए उन्होंने कहा कि जैसे हम कहें नाभिक या फिर परमाणु केंद्र की खोज इन्हीं रदरफोर्ड के द्वारा की गई थी। उसके बाद में बच्चों जो अल्फा कण नाभिक के पास से गुजरता है वो अपने पथ से विचलित हो जाता है और जो सीधे ही नाभिक से टकरा जाता है वो 180 डिग्री पे घूमकर वापस आ जाता है। अब बच्चों इन्होंने कहा था कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नाभिक के चारों ओर वर्तुलाकार मार्ग के अंदर चक्कर लगाते हैं और चक्कर लगाते लगाते इनकी जो ऊर्जा है उसके अंदर कमी आ जाती है और इलेक्ट्रॉन नाभिक के अंदर गिर जाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है, तो ये इसकी कमी आ जाएगी। इसी के बाद में बच्चों इन्होंने ये भी कहा था कि जो परमाणु का जो स्पेक्ट्रम है वो बैंड के रूप में प्राप्त होना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में परमाणु का जो स्पेक्ट्रम है वो रेखीय प्राप्त होता है, तो इस चीज़ की ये एक्सप्लेन नहीं कर पाया था, यानी ये इनकी क्या रह गई थी, कमियां रह गई थी। अब बच्चों रदरफोर्ड के मॉडल की जो कमियां रह गई थी उनको सुधारने के लिए बोर ने मॉडल दिया था और उन्होंने कहा था कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नाभिक के चारों ओर निश्चित ऊर्जा के निश्चित कक्षों के अंदर चक्कर लगाते हैं, जिन्हें ऊर्जा स्तर, कोश या फिर कक्षा कहा जाता है। उन्होंने कहा था कि इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षों में चक्कर लगाते हैं जहां उनका कोणीय संवेग होता है, वो M V R is equal to N H upon two pi का पूर्ण गुणज होता है। यानी जब वो स्वयं की कक्षा के अंदर चक्कर लगाते हैं तो, तो ना तो ऊर्जा का उत्सर्जन करते हैं और ना ही अवशोषण करते हैं। लेकिन बच्चों बोर के मॉडल की भी कमी रह गई थी। उन्होंने ये जो मॉडल दिया था इसकी जो अवधारणाएं थी वो सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज पर ज़्यादा लागू हो रही थी, बाद में ये जो चीज़ें थी उनको ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे। तो इस तरीके से हम यहाँ तुलना के रूप में किस तरीके से लिखेंगे ये देखते हैं। परमाणु धनावेशित गोला है जिसमें इलेक्ट्रॉन धसे होते हैं, तो ये बताया था टॉमसन ने। रदरफोर्ड का जो परमाणु मॉडल है उसके अंदर उन्होंने कहा कि परमाणु का केंद्र धनावेशित होता है जिसे नाभिक कहते हैं। एक परमाणु का लगभग संपूर्ण द्रव्यमान नाभिक में केंद्रित होता है।
बोर ने कहा इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर निश्चित ऊर्जा के निश्चित कक्षों में चक्कर लगाते हैं, जिन्हें ऊर्जा स्तर या कक्ष कहा जाता है। नेक्स्ट देखो बच्चों, ऋणात्मक और धनात्मक आवेश परिमाण में समान होते हैं, इसलिए परमाणु वैद्युतीय रूप से उदासीन होते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, रदरफोर्ड के अंदर इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वर्तुलाकार मार्ग के चक्कर लगाते हैं तथा नाभिक का आकार परमाणु के आकार की तुलना में काफी कम होता है। बोर ने बताया था इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षों में चक्कर लगाते हैं जिनका कोणीय संवेग है वो M V R is equal to N H upon two pi हो या फिर हम कहें उसका पूर्ण गुणज हो। नेक्स्ट देखो बच्चों, थॉम्सन के मॉडल की जो कमियां थी उसके अंदर हम लिखेंगे दूसरे वैज्ञानिकों द्वारा किए गए प्रयोगों के परिणामों को इस मॉडल से समझाया नहीं जा सका। उसके बाद में बच्चों रदरफोर्ड की जो कमी थी इसके अंदर है यह मॉडल परमाणु के स्वामित्व की व्याख्या नहीं कर पाया तथा सतत स्पेक्ट्रम को प्राप्त करता है, लेकिन रेखीय स्पेक्ट्रम होना चाहिए। बोर के अंदर कमी आ जाएगी, यह मॉडल एक इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के लिए ही ज़्यादा सही पाया गया है। तो इस तरीके से हमने क्या करी, इनकी तुलना है वो आंसर के रूप में यहाँ लिखी है। नेक्स्ट देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स, पहले 18 तत्वों के विभिन्न कक्षों में इलेक्ट्रॉन वितरण के नियम को लिखिए। यानी बच्चों इसके अंदर हमें ये बताना है कि किसी भी तत्व का जब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, यानी उनके अंदर जब हम इलेक्ट्रॉन भरते हैं कक्षों के अंदर, तो उसके लिए हमें कौन से नियम है उनको पालन करना चाहिए। तो बच्चों किसी भी कोश में अधिकतम इलेक्ट्रॉन निकालने का जो फॉर्मूला दिया गया था वो दिया गया था टू एन स्क्वायर। इसके अंदर बच्चों हमें ये देखना है कि जैसे के कोश है या जिसे हम कहें प्रथम कक्ष या कक्षा, तो इसके लिए n बराबर होता है वन, यानी इसके अकॉर्डिंग के कोश में जो अधिकतम इलेक्ट्रॉन है वो आ जाएंगे बच्चों टू इंटू वन का स्क्वायर और ये आ जाते हैं टू, यानी के कोश में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन ही भरे जा सकते हैं। उसके बाद में बच्चों जैसे एल कोश है जिसके अंदर होता है कि एल कोश जो है इसके अंदर एन इज इक्वल टू होता है टू, तो इसके अकॉर्डिंग यानी टू इंटू टू का स्क्वायर यानी मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन है वो एल कोश के अंदर भरे जा सकते हैं। उसके बाद में बच्चों आता है एम कोश, तो जो एम कोश होता है उसके अंदर एन का जो मान होता है वो होता है तीन और इस तरीके से टू इंटू थ्री का स्क्वायर, तो इस तरीके से मैक्सिमम आ जाएंगे अट्ठारह इलेक्ट्रॉन एम कोश के अंदर। उसके बाद में बच्चों जैसे एन कोश है तो एन कोश के अंदर एन इज इक्वल टू होता है फोर, तो इस तरीके से इसके अंदर आ जाएगा टू इंटू और फोर का स्क्वायर, यानी मैक्सिमम बत्तीस इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं। लेकिन बच्चों उन्होंने ये कहा था कि अगर मान लो जब हम किसी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं यानी इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम देखते हैं, तो अगर मान लो के कोश में दो इलेक्ट्रॉन हैं तो दो इलेक्ट्रॉन भर जाएंगे, उसके बाद में ही हम अगले कक्ष के अंदर इलेक्ट्रॉन भरते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते समय, यानी क्रमानुसार का हम पालन करते हैं। और किसी भी कोश के बाह्यतम कक्ष के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा होते नहीं हैं। तो इस तरीके से हम इसका आंसर किस तरीके से लिखेंगे ये देखते हैं।
इलेक्ट्रॉन का वितरण बताने के लिए तीन नियम दिए जाते हैं। किसी कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या टू एन स्क्वायर से दी जाती है। यहाँ एन बराबर है एक दो तीन जो हमने अभी बताया है उस कक्षा की संख्या यानी कोशों की संख्या है। अर्थात प्रथम कक्षा में दो जैसे हमने कहा के कोश के अंदर, द्वितीय कक्षा यानी जैसे हमने एल तो उसके अंदर आठ इलेक्ट्रॉन और तृतीय कक्षा में अट्ठारह एवं चतुर्थ कक्षा में अधिकतम बत्तीस इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। नेक्स्ट देखो बच्चों, बाह्यतम कोश में अधिकतम आठ इलेक्ट्रॉन रखे जा सकते हैं, यानी आठ से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं भरे होते। थर्ड देखो बच्चों, पहले कोश में इलेक्ट्रॉन की संख्या पूर्ण होने पर शेष इलेक्ट्रॉन दूसरे कोश में जा सकते हैं, यानी पहला इलेक्ट्रॉन अगर पूरा भर गया है ना, उसके बाद ही दूसरे कोश में इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं, अर्थात कक्षाएं क्रमानुसार ही भरी जाती हैं। नेक्स्ट देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर सेवन, सिलिकॉन और ऑक्सीजन का उदाहरण लेते हुए संयोजकता की परिभाषा दीजिए। तो बच्चों हमें सिलिकॉन और ऑक्सीजन का एग्जाम्पल देकर संयोजकता की परिभाषा बतानी है। संयोजकता की परिभाषा बच्चों मैंने आपको बताई थी कि दूसरे परमाणुओं से संयोग करने की क्षमता, या फिर हम कहें कि किसी भी परमाणु के बाह्यतम कोश में उपस्थित जो इलेक्ट्रॉन हैं उनके लेने और देने की जो क्षमता होती है वो कहलाती है संयोजकता। अब बच्चों अगर किसी परमाणु के बाह्यतम कोश में चार या फिर इससे कम इलेक्ट्रॉन होते हैं तो हम कह सकते हैं कि उनके बाह्यतम कोश के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो उनकी संयोजकता होती है। लेकिन अगर बच्चों किसी परमाणु के बाह्यतम कोश में चार से अधिक इलेक्ट्रॉन होते हैं तो उस समय उनके बाह्यतम कोश के जो इलेक्ट्रॉन हैं उनकी संख्या को हम आठ में से माइनस कर देते हैं, क्योंकि किसी भी परमाणु के बाह्यतम कोश में आठ से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकते। तो इस तरीके से वो क्या आ जाती है, उनकी संयोजकता आ जाती है। अब बच्चों हमें यहाँ दिया गया है सिलिकॉन और ऑक्सीजन। तो बच्चों हम देखते हैं कि सिलिकॉन जो है उसका जो परमाणु क्रमांक है वो होता है चौदह, ठीक है, यानी इनका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा वो होगा दो, आठ और चार, यानी इनके बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, चार हैं। अब बच्चों हमने बताया था कि जिसके बाह्यतम कोश में चार या इससे कम इलेक्ट्रॉन होते हैं उनके बाह्यतम कोश में जितने इलेक्ट्रॉन हैं उनको क्या मान लिया जाता है, संयोजकता मान लिया जाता है। तो इस तरीके से सिलिकॉन की संयोजकता कितनी आ जाएगी बच्चों, चार आ जाएगी। उसके बाद में बच्चों दूसरा हमें दिया गया है जैसे ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक होता है आठ, यानी इसके अंदर हम जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो हम लिखेंगे दो और छः, यानी इनके बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, छः हैं। और हमने कहा था कि किसी भी तत्व के परमाणु के बाह्यतम कोश में आठ से अधिक इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकते, यानी हम क्या करेंगे, इनके बाह्यतम कोश के जो इलेक्ट्रॉन हैं उनको आठ में से माइनस कर देंगे। तो हम यहाँ लिखेंगे आठ माइनस छः, यानी ऑक्सीजन है उसकी संयोजकता कितनी आ जाएगी बच्चों, दो आ जाएगी। तो हम इसे आंसर के रूप में किस तरीके से लिखेंगे ये देखते हैं। कोई तत्व हाइड्रोजन के जितने परमाणुओं से संयोग कर सकता है वह उसकी संयोजकता कहलाती है। संयोजकता अन्य तत्व से संयोग करने की क्षमता है। यह बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या से ज्ञात की जाती है। नेक्स्ट देखो बच्चों, यदि बाह्यतम कोश में चार या उससे कम इलेक्ट्रॉन हो तो संयोजकता बराबर हो जाता है बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन की संख्या, और यही मैंने आपको बताया है। जैसे सिलिकॉन का परमाणु क्रमांक चौदह एवं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है दो आठ चार, अतः इसकी संयोजकता है वो चार है, क्योंकि इनके बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, चार हैं। नेक्स्ट देखो बच्चों, यदि बाह्यतम कोश में चार से अधिक इलेक्ट्रॉन हो तो संयोजकता बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को आठ में से घटाने के बाद प्राप्त संख्या के बराबर होती है। नेक्स्ट देखो बच्चों, जैसे ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक आठ है एवं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है दो छः, यानी उनके बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, छः हैं, और जिनको हमें क्या करना, आठ में से घटाना है, अतः इसकी संयोजकता एट माइनस सिक्स यानी दो हो जाएगी। नेक्स्ट देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर एट, उदाहरण के साथ व्याख्या कीजिए परमाणु संख्या, द्रव्यमान संख्या, समस्थानिक और समभारिक समस्थानिकों के कोई दो उपयोग लिखिए। यानी बच्चों हमें इनके बारे में बताना है। तो बच्चों सबसे पहले हम देखते हैं परमाणु संख्या, यानी किसी भी तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित जो प्रोटॉन की संख्या होती है वो बच्चों कहलाती है परमाणु संख्या, या फिर हम उसे कह सकते हैं परमाणु क्रमांक, और इसे हम जेड के द्वारा डिनोट कर सकते हैं। तो जिस तरीके से बच्चों हमने कहा कि जो हाइड्रोजन है उसके नाभिक के अंदर एक प्रोटॉन होता है, तो हम कहेंगे इसकी जो परमाणु संख्या है वो एक हो जाएगी। इसी तरीके से बच्चों जैसे हीलियम है तो इसके अंदर कितने प्रोटॉन है नाभिक के अंदर, दो हैं, यानी इनकी जो परमाणु संख्या है वो दो हो जाएगी। तो इस तरीके से जो परमाणु संख्या होती है वो उस तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या होती है। तो यहाँ हम किस तरीके से लिखेंगे परमाणु संख्या के अंदर, किसी तत्व के एक परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या को उस तत्व की परमाणु संख्या कहते हैं, और जिसे जेड के द्वारा डिनोट किया जाता है। जैसे हाइड्रोजन के नाभिक में एक प्रोटॉन होता है, अतः इनकी परमाणु संख्या एक है। नेक्स्ट देखो बच्चों, द्रव्यमान संख्या। तो बच्चों सबसे पहले हम ये समझते हैं कि जो द्रव्यमान संख्या होती है उसके लिए हम फॉर्मूला लिखते हैं, यानी जिसे हम ए के द्वारा तो डिनोट करते हैं, और बच्चों इसके अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या का योग होता है। यानी किसी भी तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित कुल प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या का जो योग होता है बच्चों वो कहलाता है द्रव्यमान संख्या, और जिसे हम ए के द्वारा डिनोट करते हैं। अब बच्चों इस चीज़ को हम एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे सोडियम है, तो ये जो सोडियम है बच्चों इसके अंदर क्या होता है कि इसके ग्यारह तो परमाणु क्रमांक होते हैं और तेईस जो हम लिखते हैं ये होती है इसकी द्रव्यमान संख्या। इसके अंदर बच्चों हमें क्या करना है, यानी हमने कहा कि जो द्रव्यमान संख्या होती है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या का योग होता है, और ये क्या हो गए बच्चों, इनके नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या, यानी इसके अंदर जो प्रोटॉन की संख्या है बच्चों वो तो कितनी है, ग्यारह है। और हमें क्या करना है, न्यूट्रॉन की संख्या निकालनी है, तो हम ये इसके लिए भी एक फॉर्मूला लिखते हैं N is equal to A minus Z या फिर हम P भी लिख सकते हैं। तो बच्चों द्रव्यमान संख्या है 23, तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, N की संख्या निकालने के लिए 23 माइनस प्रोटॉन कितने हैं, 11 हैं, तो इस तरीके से न्यूट्रॉन कितने आ जाते हैं, 12 आ जाते हैं। और हम कह रहे हैं कि जो द्रव्यमान संख्या होती है बच्चों वो क्या होती है, यानी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या का योग होती है। प्रोटॉन की संख्या है 11 और न्यूट्रॉन की संख्या हमने कितनी बताई, 12। तो इस तरीके से जब हम इसको टोटल करेंगे तो बच्चों कितना आएगा, 23 आएगा, यानी जो सोडियम है उसकी जो द्रव्यमान संख्या है वो 23 होती है। तो हम इसे आंसर के रूप में किस तरीके से लिखेंगे, किसी तत्व के एक परमाणु के नाभिक में उपस्थित कुल प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन की संख्या का योग उस तत्व की द्रव्यमान संख्या कहलाती है, जिसे कैपिटल ए के द्वारा डिनोट किया जाता है। द्रव्यमान संख्या ए बराबर प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या। जैसे सोडियम परमाणु के नाभिक में 11 प्रोटॉन एवं 12 न्यूट्रॉन होते हैं, अतः इसकी द्रव्यमान संख्या यानी प्रोटॉन जो 11 हैं और न्यूट्रॉन है 12, तो इस तरीके से कितनी होगी बच्चों, 23 हो गई। नेक्स्ट देखो बच्चों समस्थानिक। अब बच्चों समस्थानिकों को हम इंग्लिश के अंदर कहते हैं आइसोटोप। अब बच्चों देखो आइसो का मतलब होता है इक्वल और टॉप का मतलब होता है प्लेस, यानी इनका जो पीरियोडिक टेबल होती है उसके अंदर जो पोजीशन होती है वो सेम रहती है, क्योंकि ये क्या होते हैं, एक ही तत्व के परमाणु होते हैं। यानी बच्चों समस्थानिक के लिए हम परिभाषा क्या बोलते हैं, एक ही तत्व के परमाणु जिनके अंदर प्रोटॉन की संख्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या और इसी के साथ बच्चों परमाणु संख्या या हम परमाणु क्रमांक कहें वो तो समान रहती है, लेकिन द्रव्यमान संख्या एवं न्यूट्रॉन की संख्या है वो अलग-अलग होती है, समस्थानिक कहलाते हैं। अब समस्थानिकों का आवर्त सारणी के अंदर स्थान समान होता है, इसलिए इनके अंदर भौतिक गुण तो होते हैं अलग-अलग, लेकिन रासायनिक गुणधर्म होते हैं वो समान होते हैं। और इस चीज को बच्चों हम समझते हैं एक एग्जाम्पल के द्वारा। जैसे हमने कहा हाइड्रोजन है उसके तीन समस्थानिक होते हैं, एक होता है वन एच वन, दूसरा होता है वन एच टू और तीसरा होता है बच्चों वन एच थ्री, जिसके अंदर इसे हम कहते हैं प्रोटियम और इसके लिए कहा जाता है बच्चों ड्यूटीरियम और इसको कहा जाता है बच्चों ट्राइटियम। अब बच्चों देखो इनके अंदर हमें बताना है जैसे प्रोटॉन की संख्या, इसी के साथ इनका परमाणु क्रमांक या हम कहें परमाणु संख्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या और इसी के साथ बच्चों इनके अंदर न्यूट्रॉन की संख्या और द्रव्यमान संख्या। तो बच्चों देखो प्रोटॉन की संख्या है इनके अंदर एक है। प्रोटॉन की संख्या के लिए हमने क्या बताया था, यानी किसी भी तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित जो प्रोटॉन की संख्या है उसे हम परमाणु संख्या भी कहते हैं। तो इस तरीके से ये प्रोटॉन की संख्या एक है, इसके अंदर भी एक है और इसके अंदर भी एक है। अब देखो इनकी जो परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक है वो भी एक है, एक है और एक है। इलेक्ट्रॉन की संख्या के लिए बच्चों क्या होता है कि जब तक किसी भी तत्व के परमाणु के ऊपर कोई आवेश नहीं होता तब तक उनके अंदर जो इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है वो प्रोटॉन की संख्या के इक्वल होती है। तो ये भी कितनी है, एक, एक है। उसके बाद में बच्चों देखो न्यूट्रॉन की संख्या के लिए हमने फॉर्मूला बताया था N is equal to A minus Z, यानी जो द्रव्यमान संख्या है ये इनमें से हम क्या करेंगे, प्रोटॉन की संख्या को माइनस कर देते हैं। तो इस तरीके से इनके अंदर जो न्यूट्रॉन की संख्या है वो इसके अंदर जीरो है, इसके अंदर एक है और इसके अंदर कितनी है, दो है। अब बच्चों द्रव्यमान संख्या जैसे ये एक दो तीन लिखी हुई है तो ये आ गई इनकी द्रव्यमान संख्या। अब बच्चों हमने इसके लिए क्या परिभाषा बताई थी, यानी एक ही तत्व के परमाणु, तो हाइड्रोजन एक ही तो है, तो एक ही तत्व के परमाणु जिनके अंदर प्रोटॉन की संख्या, परमाणु संख्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या तो समान हो, लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या और द्रव्यमान संख्या है वो अलग-अलग होती है, क्या कहलाते हैं, समस्थानिक कहलाते हैं। तो हम यहाँ आंसर के रूप में किस तरीके से लिखेंगे, एक ही तत्व के ऐसे परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान हो परंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न हो, उन्हें समस्थानिक कहते हैं। इनके रासायनिक गुण समान होते हैं। जैसे हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक हैं, one H one, one H two और वन एच थ्री। तो इस तरीके से हमने इनके नाम भी आपको बता दिया और एक्सप्लेन करके भी आपको बता दिया। तीनों की परमाणु संख्या एक है परंतु द्रव्यमान संख्या क्रमशः एक, दो एवं तीन है। नेक्स्ट देखो बच्चों, समभारिक, यानी जिसे इंग्लिश के अंदर कहा जाता है बच्चों आइसोबार। जो आइसोबार है इसका मतलब ये है कि ये अलग-अलग तत्व के परमाणु होते हैं और अलग-अलग तत्व के परमाणु हैं, इसका सीधा सा मतलब ये है कि इनका आवर्त सारणी के अंदर स्थान है वो भी समान नहीं होता और इसीलिए इनके भौतिक गुणधर्म और रासायनिक गुणधर्म दोनों ही क्या होते हैं, अलग होते हैं। अब बच्चों हम इसकी परिभाषा किस तरीके से लिखेंगे, यानी अलग-अलग तत्व के वे परमाणु जिनके अंदर प्रोटॉन की संख्या, परमाणु संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो तो अलग-अलग होती है, लेकिन बच्चों द्रव्यमान संख्या है वो समान होती है और उसे कहा जाता है समभारिक। और उसके लिए हम बच्चों एग्जाम्पल से समझते हैं, यानी हम कहते हैं कि जैसे 18 ऑर्गन 40, इसी के साथ बच्चों कैल्शियम 20 40 है। अब इसके अंदर हम जैसे प्रोटॉन की संख्या, इसी के साथ हम इलेक्ट्रॉन की संख्या और बच्चों हम परमाणु संख्या है वो देखेंगे, और साथ में ही इनके अंदर जैसे न्यूट्रॉन की संख्या है और द्रव्यमान संख्या है वो देखते हैं। अब बच्चों इनके अंदर देखो प्रोटॉन की संख्या कितनी है, 18 है, इनके अंदर कितनी है, 20 है, तो हम यहाँ लिखेंगे 18 और 20। उसके बाद में इलेक्ट्रॉन की संख्या हमने बताया था कि जब तक कोई आवेश नहीं होता तब तक उनकी प्रोटॉन की संख्या के ही बराबर होती है, तो ये भी कितनी आ जाएगी, 18 और 20 आ जाएगी। उसके बाद में बच्चों देखो परमाणु क्रमांक वो कितना आ जाएगा इनका, 18 और 20 आ गया। उसके बाद में बच्चों न्यूट्रॉन की संख्या हम निकालते हैं द्रव्यमान संख्या में से माइनस करके, तो इस तरीके से 40 में से जब 18 जाएंगे तो यहाँ आ जाएंगे बाईस इनके अंदर न्यूट्रॉन होते हैं और इनके अंदर आ जाएंगे बच्चों बीस न्यूट्रॉन। उसके बाद में बच्चों द्रव्यमान संख्या, ये इनकी क्या है, द्रव्यमान संख्या है। तो इस तरीके से इसकी भी फोर्टी है और इसकी भी फोर्टी है। अब हमने इनकी परिभाषा क्या बताई थी, हमने बताया था कि अलग-अलग तत्व के परमाणु, तो आर्गन और कैल्शियम अलग-अलग तत्व के परमाणु ही तो हैं, तो इनके अंदर जैसे प्रोटॉन की संख्या है, इलेक्ट्रॉन की संख्या है, परमाणु क्रमांक या हम कहें परमाणु संख्या है और न्यूट्रॉन की संख्या है वो तो अलग-अलग होती है, लेकिन द्रव्यमान संख्या है वो समान होती है और उसे क्या कहा जाता है बच्चों, समभारिक कहा जाता है। तो हम आंसर किस तरीके से लिखेंगे, भिन्न तत्वों के ऐसे परमाणु जिनकी परमाणु संख्या भिन्न भिन्न हो परंतु द्रव्यमान संख्या समान हो उन्हें समभारिक कहते हैं। इनके गुण भिन्न भिन्न होते हैं, गुण का मतलब है इनके भौतिक और रासायनिक गुणधर्म है वो अलग अलग होते हैं। जैसे अठारह आर्गन चालीस एवं बीस कैल्शियम चालीस दोनों की परमाणु संख्या क्रमशः अठारह एवं बीस है, परंतु द्रव्यमान संख्या समान यानी फोर्टी है। नेक्स्ट देखो बच्चों, समस्थानिकों के उपयोग। तो बच्चों हमने समस्थानिकों के उपयोग पढ़ाते समय आपको बताया था कि जैसे कोबाल्ट सिक्सटी होता है उसका उपयोग कैंसर के इलाज में किया जाता है। इसी तरीके से बच्चों जैसे हमने कार्बन के तीन समस्थानिक पढ़े थे, उसके अंदर जो सिक्स सी फोर्टीन होता है उसका उपयोग फॉसिल्स जो होते हैं उनकी एज को डिटरमाइन करने के अंदर किया जाता है, यानी इस मेथड को हम कहते हैं कार्बन डेटिंग मेथड। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, आपसे पूछ सकते हैं कार्बन डेटिंग मेथड क्या है। इसी के साथ बच्चों हमने पढ़ा था कि जैसे आयोडीन वन थर्टी वन ये जो आइसोटोप है इसका उपयोग है वो गोइटर रोग होता है उसके ट्रीटमेंट के अंदर किया जाता है। और बच्चों हमने देखा था कि जो गोइटर रोग होता है वो आयोडीन की कमी से होता है, यानी इसके अंदर क्या होता है, गला सूजकर लटक जाता है, जिसे हिंदी के अंदर कहा जाता है घेंगा रोग। तो हम यहाँ आंसर किस तरीके से लिखेंगे, कार्बन के समस्थानिक सिक्स सी फोर्टीन का उपयोग जीवाश्मों की आयु निर्धारण में होता है, इसे कार्बन डेटिंग विधि कहते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, आयोडीन के समस्थानिक वन थर्टी वन का उपयोग घेंगा रोग के उपयोग में किया जाता है, यानी घेंगा रोग के इलाज में इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखो बच्चों, question number nine, N A plus की पूरी तरह से भरे हुए के व एल कोश होते हैं, व्याख्या कीजिए। तो बच्चों देखो एन ए प्लस लिखा हुआ है यहाँ, और हम देखते हैं कि जो एन ए यानी सोडियम जो होता है उसका परमाणु क्रमांक होता है ग्यारह, यानी इनके अंदर जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो होता है दो आठ और एक। अब ये लिखा हुआ है प्लस, यानी इसके अंदर क्या होगा, यानी एक इलेक्ट्रॉन है वो त्याग दिया जाएगा। और बच्चों जब हमने आपको आयन बताए थे उसके अंदर हमने कहा था कि जब किसी उदासीन गैसीय परमाणु के बाह्यतम कोश से जितने इलेक्ट्रॉन त्याग दिए जाते हैं उतना ही उसके ऊपर क्या आ जाता है, आवेश आ जाता है। अब यहाँ एक इलेक्ट्रॉन त्यागा गया है इसलिए इसके ऊपर क्या आ रहा है, प्लस वन चार्ज आ रहा है।
अब बच्चों इसके अंदर हम ये देखते हैं कि हमने टू एन स्क्वायर जो फॉर्मूला पढ़ा था उसके अकॉर्डिंग, यानी इसके अंदर हमने देखा था कि जो के कोश होता है उसके अंदर अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं और जो एल कोश है उसके अंदर अधिकतम है वो आठ इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं। तो इसके अंदर जैसे ये के कोश है उसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन है और एल कोश है उसके अंदर आठ इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन तो इन्होंने क्या कर दिया, त्याग दिया। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि एन ए प्लस आयन है उसके अंदर के व एल कोश पूर्ण रूप से भरे हुए होते हैं। तो हम इसका आंसर किस तरीके से लिखेंगे, सोडियम का परमाणु क्रमांक 11 है एवं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ एक होता है। जब ये बाह्यतम कोश से एक इलेक्ट्रॉन त्यागता है जो Na प्लस आयन बनता है, जिसका इलेक्ट्रॉन विन्यास दो आठ होता है, अतः इसमें K एवं L अर्थात पहला एवं दूसरा कोश पूर्ण भरा होता है। और हमने इस चीज़ को समझने के लिए आपको फॉर्मूला भी बताया था टू एन स्क्वायर, जिसके अंदर हमने K के लिए बताया था n का मान होता है वन और L के लिए होता है n का मान टू। नेक्स्ट देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर टेन, अगर ब्रोमीन परमाणु दो समस्थानिक जैसे पैंतीस बी आर सेवेंटी नाइन और इसके अंदर है forty nine point seven percent तथा पैंतीस बी आर एटी वन जिसके अंदर है फिफ्टी पॉइंट थ्री परसेंट के रूप में है, तो ब्रोमीन परमाणु के औसत परमाणु द्रव्यमान की गणना कीजिए। तो हम इसका सॉल्यूशन देखते हैं। ब्रोमीन का परमाणु द्रव्यमान, अब बच्चों देखो द्रव्यमान संख्या हमें दी गई है 79 इंटू मात्रा कितनी दी गई है 49.7 और परसेंट के अंदर है, तो इस तरीके से हम नीचे क्या लिख देंगे 100 लिख देंगे। प्लस आ गया बच्चों, अब दिया गया है 81 इंटू मात्रा दी गई है 50.3 परसेंट के अंदर, तो इस तरीके से ये आ जाएगा नीचे 100। जब बच्चों हम इसको सोल्व करते हैं तो ये आ जाता है 79 into zero point four nine seven plus eighty one into zero point five zero three और इस तरीके से जब इसको सोल्व किया जाता है तो ब्रोमीन का परमाणु द्रव्यमान है वो आ जाता है बच्चों 80 यूनिफाइड। नेक्स्ट देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर 11, एक तत्व X का परमाणु द्रव्यमान 16.2 यूनिफाइड है, तो इसके किसी एक नमूने में समस्थानिक आठ एक्स सोलह और आठ एक्स अठारह का प्रतिशत क्या होगा। तो बच्चों इसके सॉल्यूशन के लिए हम इस तरीके से लिखेंगे। माना कि समस्थानिक आठ एक्स सोलह का प्रतिशत एक्स परसेंट है, तब समस्थानिक आठ एक्स अठारह का प्रतिशत हंड्रेड माइनस एक्स परसेंट होगा। नेक्स्ट है बच्चों प्रश्नानुसार 16 का एक्स परसेंट प्लस 18 का 100 minus x percent is equal to है 16.2 यूनिफाइड। नेक्स्ट देखो बच्चों 16 इंटू एक्स अपॉन हंड्रेड कर दिया हमने, प्लस 18 into hundred minus x upon hundred और इज इक्वल टू है 16.2। नेक्स्ट देखो बच्चों ये हो गया 16x बटे में 100 और प्लस 18 को 100 से मल्टीप्लाई करा तो 1800 आ गए और माइनस अठारह एक्स हो गए और बटे में 100 आ गया और इज इक्वल टू है 16.2। उसके बाद में बच्चों देखो माइनस अठारह एक्स में जब सोलह एक्स माइनस करते हैं तो आ जाता है माइनस टू एक्स और प्लस में अठारह सौ है। अब बच्चों सिक्सटीन पॉइंट टू है, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया हंड्रेड से, तो इस तरीके से ये क्या आ जाएगा सिक्सटीन पॉइंट टू इंटू हंड्रेड। उसके बाद में बच्चों ये है माइनस टू एक्स इधर लिख दिया हमने, और इसके अंदर जैसे सोलह सौ बीस माइनस अट्ठारह सौ, और जब हम इसको सोल्व करते हैं बच्चों तो एक्स का जो मान है वो आ जाता है नाइन्टी, यानी इसके अंदर ये है नाइन्टी परसेंट के अंदर। नेक्स्ट देखो बच्चों, आठ एक्स सोलह इज इक्वल टू है नाइन्टी परसेंट, तो इस तरीके से आठ एक्स अठारह का मान आ जाएगा हंड्रेड माइनस नाइन्टी यानी टेन परसेंट। नेक्स्ट देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, यदि तत्व का जेड बराबर तीन है, जेड का मतलब है परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या तीन हो, तो तत्व की संयोजकता क्या होगी और तत्व का नाम भी लिखिए। तो बच्चों हमने पढ़ा था कि जैसे एक नंबर पे होता है हाइड्रोजन, दो नंबर पे होता है हीलियम और तीन नंबर पे हमने आपको बताया था लिथियम। तो बच्चों जैसे लिथियम जो होता है उसका परमाणु क्रमांक होता है तीन, या हम कहें परमाणु संख्या है वो तीन होती है। अब बच्चों इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो होता है दो और एक, यानी इसके अंदर क्या होता है कि ये बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन है, यानी इसकी जो संयोजकता होगी वो एक होगी और उस तत्व का नाम क्या आ जाएगा बच्चों, लिथियम होगा। तो हम आंसर लिखेंगे तत्व का परमाणु क्रमांक तीन है, अतः इलेक्ट्रॉन विन्यास दो एक होगा। इसके बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन है जिसका यह त्याग करके स्थायी विन्यास प्राप्त करता है, अतः तत्व की संयोजकता एक होगी। यह तत्व लिथियम है और जिसे हम Li के द्वारा डिनोट करते हैं। नेक्स्ट देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टीन, दो परमाणु स्पीसीज के केंद्रकों का संगठन नीचे दिया गया है। X और Y दो क्या हैं, परमाणु स्पीसीज हैं, जिसके अंदर प्रोटॉन X के अंदर छः हैं और Y के अंदर भी छः हैं, न्यूट्रॉन है वो X के अंदर छः है और Y के अंदर आठ है। X और Y की द्रव्यमान संख्या ज्ञात कीजिए और इन दोनों स्पीसीज में क्या संबंध है ये भी बताना है। तो हम इसका सॉल्यूशन देखते हैं। बच्चों देखो जो द्रव्यमान संख्या है उसको निकालने के लिए मैंने आपको फॉर्मूला बताया था प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की संख्या। तो इसके अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि अक्ष की द्रव्यमान संख्या है उसके बराबर में प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। अब इनके अंदर प्रोटॉन है वो भी छः है और न्यूट्रॉन भी छः है, तो इस तरीके से एक्स की जो द्रव्यमान संख्या है वो आ जाएगी बारह यूनिफाइड। उसके बाद में बच्चों देखो वाई की द्रव्यमान संख्या बराबर प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, तो प्रोटॉन तो दिए गए हैं छः और न्यूट्रॉन दिए गए हैं आठ, तो इस तरीके की आ जाएगी फोर्टीन यूनिफाइड। अब बच्चों उसके बाद में हम ये देखते हैं कि हमने जैसे प्रोटॉन की संख्या छः किसके अंदर देखी थी, हमने देखी थी वो किसके अंदर, यानी जिसका परमाणु क्रमांक छः है और वो है बच्चों कार्बन। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि इसके अंदर क्या है, यानी हमसे रिलेशन भी पूछा गया है। तो देखो बच्चों प्रोटॉन की संख्या समान है, यानी हम कह सकें कि परमाणु संख्या है वो तो समान है, लेकिन द्रव्यमान संख्या है वो अलग अलग है, यानी ये क्या है, एक दूसरे के समस्थानिक हैं। तो हम यहाँ लिखेंगे एक्स और वाई दोनों में प्रोटॉन की संख्या समान है, अर्थात परमाणु संख्या समान है, परंतु दोनों की द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न है, अतः ये दोनों ही एक ही तत्व के समस्थानिक हैं, अर्थात कार्बन के समस्थानिक सिक्स सी ट्वेल्व है और सिक्स सी फोर्टीन है। नेक्स्ट देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित वक्तव्यों में गलत के लिए एफ और सही के लिए टी लिखें, यानी हमें फॉल्स और ट्रू बताने हैं। तो बच्चों ए के अंदर हम देखते हैं जे जे थॉम्सन ने ये प्रस्तावित किया था कि परमाणु के केंद्रक में केवल न्यूक्लियॉन्स होते हैं। तो बच्चों जे जे थॉम्सन है उन्होंने तो बताया था कि परमाणु एक धनात्मक गोला होता है और जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन धंसे रहते हैं, तो इस तरीके से ये क्या हो जाएगा, फॉल्स होगा। नेक्स्ट है बच्चों बी के अंदर एक इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन मिलकर न्यूट्रॉन का निर्माण करते हैं, इसलिए ये अनावेशित होता है। तो बच्चों इसके लिए जो जेम्स चैडविक थे उन्होंने बताया था कि जब बेरिलियम पर अल्फा कण गिराए जाते हैं तो उनसे सिक्स सी ट्वेल्व बनता है और साथ में क्या बनता है, एक छोटा कण बनता है और उसको उन्होंने न्यूट्रॉन कहा था। ये कैसा होगा, उदासीन होता है और इस तरीके से ये भी क्या है बच्चों, फॉल्स है, यानी ये इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन से मिलकर बना हुआ नहीं होता है। नेक्स्ट देखो बच्चों सी के अंदर इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान प्रोटॉन से लगभग एक बटे दो हजार गुना होता है, तो ये क्या होगा बच्चों, ट्रू होगा। नेक्स्ट है बच्चों डी के अंदर आयोडीन के समस्थानिक का इस्तेमाल टिंचर आयोडीन बनाने में होता है, इसका उपयोग दवा के रूप में होता है, तो ये कैसा होगा, फॉल्स होगा। नेक्स्ट देखो बच्चों इसके आंसर हम देखेंगे, ए को हमने बताया फॉल्स है, बी को हमने बताया फॉल्स है और सी को हमने कहा ट्रू है और डी के लिए क्या जाएगा, फॉल्स होगा। और यही हमसे पूछा था कि इन्हें टी और एफ यानी ट्रू और फॉल्स के रूप में हमें लिखना है। नेक्स्ट देखो बच्चों प्रश्न संख्या पंद्रह, सोलह और सत्रह में सही के सामने गुड का चिन्ह और गलत के सामने क्रॉस का चिन्ह लगाइए। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है बच्चों, रदरफोर्ड का अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग किसकी खोज के लिए उत्तरदायी था? तो बच्चों रदरफोर्ड ने जो अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग करा था तो उन्होंने बताया था कि जब सोने की पतली पन्नी यानी सोने के जो परमाणु हैं उनके ऊपर उन्होंने अल्फा कण गिराए थे। तो बच्चों जब अल्फा कण गिराए थे तो उन्होंने कहा था कि ज़्यादातर जो अल्फा कण होते हैं वो सीधे निकल जाते हैं, यानी इसका मतलब ये है कि परमाणु का जो द्रव्यमान होता है वो उसके केंद्र में निहित होता है, या हम कहें कि परमाणु केंद्रक या नाभिक की खोज किसने करी थी, रदरफोर्ड ने ही करी थी। तो हम यहाँ इनके ऑप्शन देखते हैं। ए दिया गया है परमाणु केंद्रक, तो ये होगा राइट ऑप्शन, इलेक्ट्रॉन ये होगा रॉन्ग, और इसी तरीके से बच्चों प्रोटॉन ये भी रॉन्ग होगा और न्यूट्रॉन भी रॉन्ग होगा, और ये आ गया हमारा राइट ऑप्शन। नेक्स्ट देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, एक तत्व के समस्थानिक में होते हैं। तो बच्चों एक तत्व के समस्थानिक के अंदर हमने पढ़ा था कि समस्थानिक की जो परिभाषा थी उसके अंदर हमने बताया था आपको कि एक ही तत्व की वे परमाणु जिनके अंदर प्रोटॉन की संख्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या और परमाणु संख्या है वो तो समान होती है, लेकिन द्रव्यमान संख्या एवं न्यूट्रॉन की संख्या है वो अलग-अलग होती है। तो इस तरीके से हम इन ऑप्शन के अंदर देखेंगे कि कौन सा राइट होगा बच्चों।
ए है समान भौतिक गुण, तो ये तो नहीं होगा क्योंकि समस्थानिकों के अंदर रासायनिक गुण समान होते हैं, तो ये क्या होगा, क्रॉस होगा। उसके बाद में बच्चों बी है भिन्न रासायनिक गुण, तो ये भी क्या होगा, गलत होगा। उसके बाद में बच्चों सी है न्यूट्रॉनों की अलग अलग संख्या, तो ये क्या हो जाएगा, राइट ऑप्शन होगा हमारा। और इसके बाद में डी है बच्चों भिन्न परमाणु संख्या, तो ये भी कैसा होगा, क्रॉस होगा, यानी गलत होगा। नेक्स्ट देखो बच्चों question number seventeen, C L minus ion में संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। तो बच्चों हमने पढ़ा था कि जो क्लोरीन है उसका परमाणु क्रमांक होता है सत्रह और उसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम लिखते हैं वो लिखते हैं दो आठ और सात, यानी जब इसके ऊपर कोई भी आवेश नहीं होता उस समय संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है सात, लेकिन बच्चों इसके ऊपर है सी एल माइनस, इसका मतलब है एक इलेक्ट्रॉन और जुड़ जाएगा, तो सी एल माइनस के अंदर हम देखें कि जो संयोजकता इलेक्ट्रॉन है उनके लिए आ जाएगा दो आठ आठ, यानी उनकी संख्या हो जाएगी आठ। तो इस तरीके से बच्चों ए के अंदर हमें दिया गया है सिक्सटीन, तो ये क्या है, गलत है, और बी के अंदर हमें दिया गया है आठ, तो हमने आठ ही निकाले हैं, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। उसके बाद में बच्चों सी है सेवनटीन, ये भी गलत है, और डी है एटीन, ये भी गलत है। नेक्स्ट देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर एटीन, सोडियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्न में से कौन सा है? तो बच्चों सोडियम का परमाणु क्रमांक हमने आपको बताया था कितना होता है, इलेवन होता है, यानी इनके अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो दो आठ एक इस क्रम में भरे जाते हैं। ऐसा नहीं है कि हम आठ को पहले लिख दें, दो को बाद में लिख दें या एक को सबसे पहले लिख दें, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को भरने के लिए एक क्रम होता है जिसके अंदर हमने बताया था कि किसी भी कोश में अधिकतम इलेक्ट्रॉन निकालने का एक फॉर्मूला होता है, वो होता है टू एन स्क्वायर, और जिसके अकॉर्डिंग ही हम के एल एम एन जो कोश हैं उनके अंदर इलेक्ट्रॉन की संख्या हमने ज्ञात करी थी। और बच्चों हमने देखा था कि पहले कोश में इलेक्ट्रॉन पूर्ण भरे जाने के बाद में ही दूसरे कोश में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। तो इस तरीके से जो सोडियम है उसका जो सही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा वो होता है दो आठ एक। तो इस तरीके से हम इन ऑप्शन के अंदर देखते हैं, ए हमें दिया गया है दो आठ, तो ये क्या होगा, रॉन्ग होगा। उसके बाद में बच्चों बी हमें दिया गया है आठ दो एक, तो ये भी क्या होगा, रॉन्ग होगा। उसके बाद में बच्चों सी हमें दिया गया है दो एक आठ, तो ये भी क्या होगा, रॉन्ग होगा। और डी ऑप्शन हमें दिया गया है दो आठ एक, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्नलिखित सारणी को पूरा कीजिए। यानी इसके अंदर देखो बच्चों परमाणु संख्या हमें दी गई है नौ, जिसे हम परमाणु क्रमांक भी कहते हैं। द्रव्यमान की संख्या हमें ज्ञात करनी है, न्यूट्रॉन की संख्या हमें दी गई है दस, और प्रोटॉन की संख्या हमें ज्ञात करनी है और इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्ञात करनी है, और परमाणु स्पीसीज है वो नाइन नंबर पे है। इसका मतलब ये है बच्चों की सबसे पहले तो हमें दो फॉर्मूले हैं वो याद रखने हैं। एक तो हमें याद रखना है द्रव्यमान संख्या के लिए फॉर्मूला होता है वो होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, ठीक है। यानी हम कह सकते हैं कि द्रव्यमान संख्या होती है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या का योग। उसके बाद में बच्चों एक और देखते हैं हम, जैसे न्यूट्रॉन का फॉर्मूला निकालने के लिए ए माइनस जेड लिखते हैं। अब बच्चों देखो ए के अंदर हमें दिया गया है परमाणु संख्या 9, यानी इसका मतलब सीधा सा ये है कि उस तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित है उन प्रोटॉन की संख्या कितनी है, 9 है। अब बच्चों जब तक उसके ऊपर कोई आवेश नहीं होता तब तक क्या होगा, यानी इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो प्रोटॉन की संख्या के बराबर होती है। तो इस तरीके से इसके अंदर प्रोटॉन की संख्या भी 9 होगी और इलेक्ट्रॉन की संख्या भी 9 होगी। और बच्चों हमने 9 नंबर पे बताया था आपको क्या होता है, फ्लोरीन होता है, और उसके अंदर हम इसकी द्रव्यमान संख्या किस तरीके से ज्ञात करेंगे, तो बच्चों द्रव्यमान संख्या होती है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या का योग, और वो आ जाएगी इसके अंदर 19। उसके बाद में बच्चों परमाणु संख्या हमें 16 दी गई है, यानी हम कह सकते हैं कि परमाणु क्रमांक हमें कितना दिया गया है, 16 दिया गया है। और 16 नंबर परमाणु क्रमांक पे आपको मैंने बताया था क्या होता है, सल्फर होता है। अब बच्चों देखो हमें द्रव्यमान संख्या कितनी दे रखी है, 32 दे रखी है, और हमने बताया था कि किसी भी परमाणु के नाभिक में यानी जो प्रोटॉन की संख्या होती है उन्हीं के बराबर जब तक आवेश नहीं होगा इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है। तो इसके अंदर बच्चों न्यूट्रॉन की संख्या हम निकाल लेंगे, यानी द्रव्यमान संख्या है उसमें से हम प्रोटॉन की संख्या जब माइनस करेंगे तो न्यूट्रॉन की संख्या आ जाएगी, वो भी 16 होगी, प्रोटॉन की संख्या भी 16 होगी और इलेक्ट्रॉन की संख्या भी 16 होगी। और हमने बताया कि 16 नंबर पर होता है सल्फर, तो इस तरीके से सोलह एस थर्टी टू हम लिखेंगे। उसके बाद में बच्चों द्रव्यमान संख्या हमें दे रखी है 24, प्रोटॉन की संख्या हमें दे रखी है 12, और इस तरीके से 12 नंबर पे होता है मैग्नीशियम, तो हम कहेंगे कि इनकी परमाणु संख्या है वो भी 12 होगी और न्यूट्रॉन की संख्या भी 12 होगी और इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो भी 12 होगी, और हम लिखेंगे बारह एम जी ट्वेंटी फोर। इसी तरीके से बच्चों नेक्स्ट है, जैसे द्रव्यमान संख्या हमें 2 दे रखी है और न्यूट्रॉन की संख्या हमसे पूछी है, प्रोटॉन की संख्या हमें 1 दे रखी है। तो इस हिसाब से बच्चों हमने जब हाइड्रोजन के समस्थानिक पढ़े थे उनके अंदर हमने पढ़ा था वन एच टू, या जिसे हम क्या कहते हैं, ड्यूटीरियम भी कहते हैं, और इसे हम डी के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। तो बच्चों इसके अंदर देखो द्रव्यमान संख्या है वो 2 ही है। अब बच्चों इस हिसाब से परमाणु संख्या इसकी 1 हो जाएगी और न्यूट्रॉन की संख्या इसके अंदर 1 आ जाएगी, प्रोटॉन की संख्या इसके अंदर 1 दे रखी है और इलेक्ट्रॉन की संख्या भी 1 हो जाएगी, और ये आ जाएगा बच्चों स्पीसीज। उसके बाद में बच्चों नेक्स्ट हमें दिया गया है कि परमाणु संख्या हमें दी नहीं गई, द्रव्यमान संख्या 1 दे रखी है, न्यूट्रॉन की संख्या हमें ज्ञात करनी है, प्रोटॉन की संख्या 1 दे रखी है और इलेक्ट्रॉन की संख्या हमसे पूछी गई है। तो बच्चों इसके अंदर परमाणु संख्या 1 आ जाएगी और न्यूट्रॉन की संख्या है वो 0 हो जाएगी, क्योंकि देखो बच्चों इनकी द्रव्यमान संख्या भी 1 है और इनके अंदर प्रोटॉन की संख्या भी 1 है, तो न्यूट्रॉन की संख्या हमने कितनी बताई इसके अंदर 0 होगी और इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो भी 0 है। तो इस तरीके से बच्चों ये स्पीसीज आ जाती है H plus आयन। तो आगे हम इसका आंसर किस रूप में लिखते हैं ये देखते हैं।
अब देखो बच्चों आंसर के लिए यानी परमाणु संख्या नाइन है तो इसके अंदर हमने आपको बताया था कि नाइन नंबर पे होता है फ्लोरीन, जिसके अंदर द्रव्यमान संख्या है नाइनटीन और न्यूट्रॉन की संख्या है टेन और प्रोटॉन की संख्या नाइन और इलेक्ट्रॉन की संख्या नाइन और वो स्पीसीज हो गई फ्लोरीन। उसके बाद में बच्चों परमाणु संख्या 16 है, द्रव्यमान संख्या 32 है, न्यूट्रॉन की संख्या 16 आ गई, प्रोटॉन की संख्या 16 है, इलेक्ट्रॉन की संख्या 16 है और स्पीसीज हो गई सल्फर। उसके बाद में बच्चों बारह नंबर क्या हो गई, परमाणु संख्या हो गई, द्रव्यमान संख्या 24 हो गई, न्यूट्रॉन की संख्या 12 आ गई, प्रोटॉन की संख्या भी 12 होगी, इलेक्ट्रॉन की संख्या भी 12 है और स्पीसीज हो गई मैग्नीशियम। उसके बाद में बच्चों देखो परमाणु संख्या एक आ गई, द्रव्यमान संख्या दो हमें दी गई थी, न्यूट्रॉन की संख्या एक आ गई, प्रोटॉन की संख्या एक होगी और इलेक्ट्रॉन की संख्या एक आ गई, यानी ये आ गया बच्चों ड्यूटीरियम। उसके बाद में नेक्स्ट है बच्चों परमाणु संख्या एक है और द्रव्यमान संख्या एक हमें दी गई थी और न्यूट्रॉन की संख्या हमने निकाल ली जीरो। उसी के बाद में बच्चों एक होगी इनके अंदर प्रोटॉन की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो जीरो हमें दी गई थी, तो वो स्पीसीज हो जाएगी बच्चों एच प्लस आयन। तो इस तरीके से बच्चों आज हमने इस चैप्टर के पार्ट नंबर फोर के अंदर अभ्यास प्रश्न एक से लेकर उन्नीस तक सोल्व करे हैं। तो बच्चों मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। इस वीडियो को आपने बहुत ही ध्यानपूर्वक सुना होगा, समझा होगा, देखा होगा और इनके जो सॉल्यूशन है उनको आपने अपनी नोटबुक में नोट भी कर लिया होगा। इसी तरीके से बच्चों नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।